भारत के किसी भी कॉलेज, यूनिवर्सिटी या इंचिचीट के बारे में पूरी-पूरी जानकारी के लिए आप हमारे इस चैनल के सस्क्राइब जरूर करें दोस्तों आपे कैसे यूटीब चैनल पे पहुच चुके हैं जहां पर नासिव टॉप 10 कॉलेज का नाम ही बताया जाता है बलकि टॉप 10 कॉलेज के बारे में पूरी-पूरी जानकारी काफी डीटेल में दी जाती है और आज की इस वीडियो में हम चानेंगे खंडवा के टॉप 10 कॉलेज को में तो चली दोस्तों वीडियो को शुरू करते हैं तो दोस्तों खंडवा के टॉप 10 कॉलेज के लिस्ट में नमबर वन पे है श्री दादाजी इंचिचूट अफ टेक्नोलोजी एंड साइंस यह कोलेज दोस्तों खंडवा में तथा इसकी अस्थापना होई थी 2014 में है यह कोलेज दोस्तों ऑर जी फी ऐनादाज यह थी फी उनिभर्सिति से ऐफलियेटेटेड से उर एticcję के लिए दोस्तों के लिए दोस्तों यह कोलेज खंडवा का बेस्ट कॉलेज यहांसे आप बी टेक अम कोस कर सकते हैं इस कॉलेज में दूस्तो बीटे के साथ प्रट्च ए सस्कॉलेज के लगभग दूस्तो तीस से चालीस परसेंट बच्जों को प्लिस्में टक्षक्समेंट तथा 이 स्कॉलेज लाख रूपीज इसका दूस्तों घंड लगभग दोस्तों थोप 10 Qzee के लिष्ट के फिरन पर्क्रूराम इंचिटूट और टेक्नोलोजी एंड रिसर्च यह कॉलेज जश्वादी में है तथा इसकी अस्थापना होईती दुखाजार तेराइस भी यह कॉलेज भी दोस्तो आर जी पीबी यूनिवर्सिटी से ही एफिलेटेड है और दीए भी यूनिवर्सिटी से भी एफिलेटेड है तथा ए आई जी टीए द्वारा एप्रूब्ड है दोस्तो अगर आप हायर एजूकेशन करना चाहते हैं तो जह कॉलेज आपके लिए बेस्ट रहेगा यहांचे आप बीटेक, एमबीए, डिप्लोमा इंजिनियरिंग तथा आईटी आई में कोर्स कर सकते है इस कॉलेज दोस्तों बीटेक के चार बरांच हैं एमबीए के पांच बरांच हैं, डिप्लोमा इंजिनियरिंग के चार बरांच हैं तथा आईटी आईक विशार बराणच हैं थोस्तों इस कॉलेज में भुलाग 25-30 पाबच्च वाश्मेंट अडायली दोस्तों मेडिकल कॉलेज दोस्तों यह कॉलेज खांडवा में है तथा इसके आसापना हुई थी 2017 यह कॉलेज दोस्तों MP MSU यूनिवर्सिटी से एफ्लियेटेड है तथा मेडिकल साइस में अपना केरियर बनाना चाहते हैं तो यह कॉलेज खांडवा चीला का बेस्ट मेडिकल कॉलेज है यह कॉलेज गॉर्मेंट भी है दोस्तों लेकिन यहां अभी नया कॉलेज है इसलिए यहां पे अभी सिर्फ MBBS में ही गोर्स उपलब्ध है लेकिन बहुत जल्द ही इस कॉलेज में MS और MD में कोर्स आने वाला है इस कॉलेज के बाद दोस्तों खंडवा के टॉप 10 कॉलेज के लिस्ट में चार्ट नमर पे है मोतिला नहरू लो कॉलेज यह कॉलेज खंडवा में तथा इस्तिया स्थापना हुई थी 1960 हिस्पी में यहां एक लो कॉलेज है दोस्तों इसलिए यहां से आप कानून की पढ़ाई कर सकते हैं इस कॉलेज के बाद दोस्तों खंडवा के टॉप 10 कॉलेज के लिस्ट में पांच नमर पे है एम जेपी पॉलिटेखनिक कॉलेज इस कॉलेज का पूरा नाम है दोस्तों महात्मा ज्योती फूले पॉलिटेखनिक कॉलेज यह एक गॉर्मेंट कॉलेज है यह कॉलेज सिहादा रोड खंडवा में है तथा इसकी आज स्थापना हुई थी 1960 हिस्पी में यह कॉलेज भी दोस्तों RGPB यूनिवासिटी से ही ए सब्सक्राइब यह से आप 시बील इंजिनियरीं मेगेनिकल इंजिनियरीं इलेक्टिकल इंजिनियरीं कभी स्था इलेक्ट्रोनेक्ज एंड टेली क्योंिनिकेशन इंजिनियरिंग से इस कॉलेज के बाद दोस्तों भॉस्तों Central College के लिष्ट नमर पे है एक लवबी पोलिटेखनिक कोलेज यह कोलेज हर सुब में तथा इसकी आश थापना होई थी 2017 पिन यह कोलेज दोस्तो आरजी पीवी उमिवार्सिटी से एफलियेटेड है तथा ए आई सीटी दोवारा एप्रूब्ड है दोस्तो यह भी एक कोवर्मेंट कोलेज है जैसा कि यह एक यहाँ से भी आप सीविल इंजिनियरिण, मेकेनिकल इंजिनियरिण, कम्पिउटर साइंस एंड इंजिनीरिण तथा इलक्ट्रोनिक्स एंड टेली कम्यूनिकेशन इंजिनियरिंग से डिपलोमा कर सकते हैं इस कोलेज के वाद दोस्तो खांडवा के टॉप टेन कोलेज के स्थापना हुई थी 1997 में यह कॉलेज दूर तो दी एबीबी यूनिवर्सिटी से एफलियेटेड है तथा एन से टि दुवारा एप्रूब्ड है इस कोलेज से आप बहुत सारा कोर्स कर सकते हैं यहां से बीएसटी बीकम बीबीए बीसीएаемсяी पीजीडी से तथा बीएड और डीएल इडी में भी कोर्स कर सकते हैं इस कोलेज के बाद दोस्तों खनदवा के दॉप्टें कोलेज के खंडवा में तथा इसकी आश्थापना होई थी इनीस सो और तालीस भी जो कॉलेज भी डी एभी यूनिवर्सिटी से एफ्लिएटेड हैं तथा इसकी द्वारा रेकोनाइज्ट दोस्तों यह एक कॉलेज है यहां से आप बी एए बी स्टी बीगम एमें में सी एमकों तथा कॉर्स कर सकते हैं इस कॉलेज के बाद दोस्तों खंडवा के टोप 10 कॉलेज के लिष्ट में 10 नमर पे है साइं कॉलेज ओफ नर्सिंग एड परामेडिकल साइन्स यह कॉलेज भी दोस्तों खंडवा में ही है यह कॉलेज MPNSU यूनिवर्सिटी से एफ्लिएटेड हैं तथा यहां से आप BAC Nursing, GNM, BMLT, DMLT तथा Bachelor of X-ray Technician से कोर्स कर सकते हैं दोस्तो यह है खांडवा के Top 10 College इन कोलेजों के अलावा खांडवा में Dr. C.V. Raman University भी है जहां से आप बहुत सारा कोर्स कर सकते हैं दोस्तो आज के यह वीडियो आप सबी को कैसा लगा हमें जरूर बताएं तर्था वीडियो अगर अच्छी लगी है तो वीडियो को लाइक शरूर करें और चैनल को अभी तक आपने सस्क्राइब नहीं किया है तो प्लीज आप हमारे इस चैनल को सस्क्राइब जरूर करें